हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग English to Hindi Translation के अंतर्गत इंग्लिश न्यूज को हिंदी में समझना सीखेंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। और दोस्तों इससे बहुत सारे इंग्लिश वर्ड सीखेंगे, कुछ खास फ्रेजेज और कुछ खास सेंटेंसेस सीखेंगे जिसका यूज आप अपने डे टू डे लाइफ में कर सकते हैं। Locals in villages in Jharkhand are under constant fear and are spending sleepless nights as leopards have turned man-eaters in the area. तो दोस्तों अभी इसे दी पढ़ेंगे, क्यों? क्योंकि ए यहां पर वॉवेल है। दोस्तों इसे पढ़ेंगे कांस्टेंट, कांस्टेंट। हम कंफ्यूज्ड हो सकते हैं कि कांस्टेंट पढ़ें या फिर कांस्टेंट पढ़ें, तो दोस्तों इसे कांस्टेंट पढ़ना है। और यहां पर लोकल्स का अर्थ हुआ यानी कि लोकल लोग, तो काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। Locals in villages in Jharkhand यानी कि जो लोकल लोग हैं गांव में झारखंड में, आर अंडर कांस्टेंट फियर, वे लगातार डर में है यानी भय में जी रहे हैं। आर स्पेंडिंग स्लीपलेस नाइट्स यानी कि दोस्तों उनका जो रात बीत रहा है, स्पेंड हो रहा है, वो स्लीपलेस है यानी कि उन्हें नींद नहीं आ रही है। क्यों? एज चूंकि leopards have turned man eaters यानी कि जो चीता बाघ है, लेपर्ड्स है, वो मैन ईटर्स बन गया है यानी कि वो इंसान को खाने वाला आदमखोर बन गया है। इन दी एरिया यानी कि उस क्षेत्र में। Locals in villages in Jharkhand are under constant fear and are spending sleepless nights as leopards have turned man eaters in the area. The deaths of 5 people within 25 days due to leopard attacks in Jharkhand has created an environment of constant dread and panic for residents in the Palamu Tiger Reserve area and Garhwa district. यानी कि दोस्तों विदिन 25 डेज, 25 दिनों के अंदर द डेथ्स ऑफ 5 पीपल यानी कि 5 लोगों की मृत्यु ड्यू टू लेपर्ड अटैक्स यानी कि लेपर्ड अटैक्स की वजह से इन झारखंड, झारखंड में has created an environment of constant dread and panic यानी कि एक तरह से लगातार डर का माहौल पैदा कर दिया है, क्रिएट कर दिया है। तो दोस्तों यह किस टेंस में है? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में, प्रेजेंट परफेक्ट। मान लीजिए मैंने इंग्लिश स्पीकिंग का एक एनवायरनमेंट क्रिएट किया है, तो मैं यहां पर कह सकता हूं I have created an environment of English speaking. तो दोस्तों डर का माहौल, काफी इंपॉर्टेंट हिंदी वर्ड्स है, एक तरह से फ्रेज है, डर का माहौल। तो इसे इंग्लिश में कहेंगे an environment of constant dread and panic. Short में आप कह सकते हैं an environment of panic. For residents यानी कि निवासियों के लिए, in the Palamu tiger reserve area यानी कि जो भी निवासी हैं जो पलामू टाइगर रिजर्व के आसपास रहते हैं और जो गढ़वा डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं। तो दोस्तों कुल मिलाकर हुआ the deaths of 5 people within 25 days due to leopard attacks in Jharkhand has created an environment of constant dread and panic for residents in the Palamu Tiger Reserve area and Garhwa district. Because of the leopard attacks, leopard के आक्रमण की वजह से people of about 150 villages in the area limit their movements to their homes as soon as the sun sets due to the fear of being attacked by the big cat. तो दोस्तों because of यानी कि की वजह से या के कारण, तो किस चीज के कारण? लेपर्ड अटैक्स की वजह से। Because of the leopard attacks people of about 150 villages in the area यानी कि उस क्षेत्र में जो 150 गांव है, अबाउट यानी कि लगभग, लिमिट देयर मूवमेंट्स यानी उनकी जो दिनचर्या है, जो गतिविधि है, उसे उन्होंने कम कर दिया है यानी लिमिट कर दिया है। As soon as the sun sets यानी जैसे ही सूरज ढलता है। Due to the fear of being attacked by the big cat यानी जो बड़ी बिल्ली है, बिग कैट है यानी चीता बाघ है, उसके आक्रमण की डर की वजह से। तो दोस्तों fear of being attacked, being attacked का क्या अर्थ हुआ? यानी कि आक्रमण हो जाने की वजह से, एक तरह से यह पैसिव वॉइस में है। जैसे एक पत्र लिखा जा रहा है, a letter is being written, तो यहां पर क्या है? बीइंग रिटन, उसी प्रकार बीइंग अटैक्ड। तो दोस्तों डर की वजह से, due to the fear of, ये काफी इंपोर्टेंट फ्रेज बन गया है यहां पर। लिमिट देयर मूवमेंट्स, ये भी काफी इंपोर्टेंट फ्रेज है, यहां से आप निकाल सकते हैं बिकॉज ऑफ, ये भी काफी इंपोर्टेंट है यानी के कारण। तो दोस्तों कुल मिलाकर हुआ because of the leopard attacks people of about 150 villages in the area limit their movements to their homes as soon as the sun sets due to the fear of being attacked by the big cat. The attendance of children in schools has seen a major fall due to the panic. Due to the panic यानी कि इस डर की वजह से।
विद्यालयों में छात्रों की जो उपस्थिति होनी चाहिए उसमें मेजर फॉल देखा गया है। Has seen a major fall. जैसे हम लोग कैसे यूज करते हैं कि भारत ने देखा है, इंडिया हैज सीन या witnessed a big change in our education system, तो उसी तरह से यहां पर भी यूज हुआ है। The farmers have been forced to seek company whenever they work in their fields. जो किसान लोग हैं हैव बीन फोर्स्ड, वे मजबूर हो गए हैं टू सीक कंपनी यानी कि साथ खोजने के लिए, यानी कि उन्हें एक कंपनी चाहिए, साथी चाहिए, क्योंकि अकेले डर लगता है। व्हेन एवर, जब कभी, they work in their fields, अपने खेतों में वे काम करते हैं। The attendance of children in schools has seen a major fall due to the panic. The farmers have been forced to seek company whenever they work in their fields. The forest department claims that only one man-eating leopard is responsible for the deaths, as opposed to the villagers who believe that there are more. यानी कि दोस्तों जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है वे दावा करते हैं, क्लेम करते हैं कि सिर्फ एक ही लेपर्ड है जो मैन ईटिंग है, जो इंसान को खाने वाला है, और वही रिस्पॉन्सिबल है, जिम्मेदार है फॉर द डेथ्स, यानी कि मृत्यु के लिए, मौत के लिए। एज अपोज टू, तो यहां से आप उठा सकते हैं एज अपोज टू, यानी कि काफी इंपॉर्टेंट फ्रेज है। यानी कि जो ग्रामीण लोग कह रहे हैं कि संख्या और भी ज्यादा हो सकती है, ग्रामीणों का विश्वास है, the villagers who believe that, जिन्हें विश्वास है देयर आर मोर, की संख्या और भी अधिक हो सकती है। लेकिन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इसके अपोज्ड हैं, यानी कि इसके विपरीत सोचते हैं, as oppose to the villagers. तो यहां पर कुल मिलाकर हुआ the forest department claims that only one man eating leopard is responsible for the deaths, as opposed to the villagers who believe that there are more. Wildlife experts have been viewing the matter of leopards turning man-eaters as a big concern since they generally do not attack humans. तो दोस्तों जो वाइल्ड लाइफ एक्सपर्ट्स है have been viewing the matter of leopards, यानी कि जो लेपर्ड का मुद्दा है उसे वे देख रहे हैं, टर्निंग मैन ईटर्स, यानी कि जो लेपर्ड्स मैन ईटर्स बन रहे हैं इस चीज पर वाइल्ड एक्सपर्ट्स नजर गड़ाए हुए हैं, उसे क्लोजली देख रहे हैं एज अ बिग कंसर्न, एक बड़ी चिंता के रूप में। सिंस यानी कि चूंकि, They generally do not attack humans, चूंकि वे जनरली आमतौर पर इंसान को अटैक नहीं करते हैं। तो यहां पर कुल मिलाकर हुआ wildlife experts have been viewing the matter of leopards turning man eaters as a big concern since they generally do not attack humans. This happens only in unfavorable conditions in terms of life and food for the big cats. और यह तभी घटित होता है जब उसके लिए कंडीशन अनफेवरेबल हो, यानी कि उसके लिए प्रिय नहीं हो, अप्रिय हो, और उसे भोजन वगैरह ना मिले। Giving details to IANS, Garhwa Southern Forest Division officer Shashi Kumar said that there is only one leopard in the area that has been entering human settlements and attacking the people as per the information received by him so far. यानी कि दोस्तों जानकारी देते हुए गढ़वा सदर्न फॉरेस्ट डिवीजन के ऑफिसर शशि कुमार ने कहा कि सिर्फ एक ही लेपर्ड है इस क्षेत्र में that has been entering human settlements, जो कि जहां इंसान रहते हैं वहां पर एंटर कर रहे हैं एंड अटैकिंग द पीपल, और लोगों पर आक्रमण कर रहे हैं, हमला कर रहे हैं। एज पर द इंफॉर्मेशन, सूचना के अनुसार, received by him so far, यानी कि उसे अब तक जो सूचना मिली है। तो यहां पर एज पर आप उठा सकते हैं, यानी कि के अनुसार, एज पर द इंफॉर्मेशन, और यहां से आप सो फार उठा सकते हैं, यानी कि अब तक। तो दोस्तों यहां पर कुल मिलाकर हुआ This happens only in unfavorable conditions in terms of life and food for the big cats. Giving details to IANS या फिर IANS, Garhwa Southern Forest Division Officer Shashi Kumar said that there is only one leopard in the area that has been entering human settlements and attacking the people as per the information received by him so far. दोस्तों किसी भी बात को आगे बढ़ाने के लिए फर्दर का बहुत ही ज्यादा यूज करते हैं। ही फर्दर स्टेटेड दैट, उन्होंने आगे कहा, बयान दिया, एक कैंपेन वाज बीइंग कंडक्टेड, यानी कि एक अभियान चलाया जा रहा था। कैंपेन वाज बीइंग कंडक्टेड, तो यहां पर है अभियान। और दोस्तों यह किस टेंस में है? ऐसे तो पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में, लेकिन पैसिव वॉइस में है। जैसे मुझे पढ़ाया जा रहा था, आई वाज बीइंग टॉट, उसी प्रकार campaign was being conducted to tranquilise the big cat. दोस्तों जानवरों को कोई सुई देकर या फिर कोई दवा देकर शांत करते हैं या उसे बेहोश करते हैं, उस चीज को आप ट्रैंक्विलाइज कह सकते हैं।
यानी कि उसे बेहोश करके पकड़ना। Hyderabad based wildlife expert and shooter Nawab Safat Ali Khan, his son Haider Ali Khan, Telangana based shooter Sampath are patrolling the areas where the animal was reportedly seen. तो दोस्तों हैदराबाद के एक वाइल्ड लाइफ एक्सपर्ट हैं और शूटर हैं नवाब साफत अली खान और उनके बेटे हैं हैदर अली खान और तेलंगाना के रहने वाले शूटर हैं संपत, जो कि उस क्षेत्र पर पेट्रोलिंग कर रहे हैं। पेट्रोलिंग यानी कि इधर उधर घूमना। तो दोस्तों एक होता है पेट्रोल जो गाड़ी में डलवाते हैं, उसकी स्पेलिंग होती है इस तरह से, और यह है पेट्रोल यानी कि इधर उधर घूमना, पेट्रोलिंग करना, गश्त लगाना। Where the animal was reportedly seen यानी कि जहां पर रिपोर्ट के अनुसार एनिमल देखा गया है वहां पर वे लोग पेट्रोलिंग कर रहे हैं। तो दोस्तों कुल मिलाकर हुआ, He further stated that a campaign was being conducted to tranquilize the big cat and capture it. Hyderabad-based wildlife expert and shooter Nawab Safat Ali Khan, his son Haider Ali Khan, Telangana-based shooter Sampath are patrolling the areas where the animal was reportedly seen. They said that the last option would be to shoot the leopard if the attempts to trap it fail. उन लोगों ने कहा कि लास्ट ऑप्शन होगा कि उन्हें शूट कर दिया जाए, गोली मार दिया जाए, यदि उन्हें ट्रैप करने का प्रयास विफल हो जाए, फेल हो जाए, तो उसे मारना ही होगा। Some 50-60 cameras have been installed to monitor its movements. और दोस्तों लेपर्ड की गतिविधि को, मूवमेंट्स को मॉनिटर करने के लिए, उस पर नजर रखने के लिए 50 से 60 कैमराज को इंस्टॉल्ड किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर इंस्टॉल वर्ब काफी इंपॉर्टेंट है। जैसे हम कोई ऐप इंस्टॉल करते हैं, उसी प्रकार जब कोई सामान लगाते हैं तो लगाना के सेंस में भी आप इंस्टॉल का यूज कर सकते हैं। हैव बीन इंस्टॉल्ड यानी कि लगाया गया है। जैसे मान लीजिए एक पत्र लिखा गया है, a letter has been written, तो उसी प्रकार cameras have been installed. A team of 50-60 forest workers are engaged in this. और 50-60 फॉरेस्ट वर्कर्स की टीम इस पर लगी हुई है। यह इंगेज्ड को आप यहाँ पर एक तरह से एडजेक्टिव के रूप में ले सकते हैं। 50-60 फॉरेस्ट वर्कर्स आर इंगेज्ड, जैसे आर एजुकेटेड होता है तो आप उसी तरह आर इंगेज्ड भी यहाँ पर लिख सकते हैं। और यदि पैसिव वॉइस में ले तो काम में लगाया जाता है।
तब होगा वर्कर्स आर एंगेज्ड, लेकिन यहाँ पर है काम में लगे हुए हैं। तो दोस्तों कुल मिलाकर हुआ They said that the last option would be to shoot the leopards if the attempts to trap it fail. Some 50-60 cameras have been installed to monitor its movements. A team of 50-60 forest workers are engaged in this. I hope friends आज का यह मेरा एफर्ट आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे सभी वीडियोज को जरूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.